अब जैसे हर किले में फौज होती है दुश्मनों से लड़ने के लिए, वैसे ही हमारे खून में भी काफी सारे बहुत छोटे छोटे कण होते हैं जिन्हें सेल कहते हैं। ये बीमारी के कीटाणुओं और विषाणुओं से लड़ते हैं और उन्हें खत्म करके हमें बचाते हैं। टीकाकरण में वैक्सीन को शरीर में इसलिए भेजते हैं ताकि सफेद सेल बीमारी फैलाने वाले कीटाणु या विषाणु की पहचान कर सके और इनसे लड़ना भी सीख ले। जब सफेद सेलों की ट्रेनिंग होती है तो बदन गर्म हो सकता है। बिट्टी का बुखार भी सिर्फ यही है।
समझ गया। अब से हम बिट्टी के सभी टीके सही समय पर लगवाएंगे।
समझदारी दिखाएं, अपने बच्चे का संपूर्ण टीकाकरण करवाएं।
वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने बिहार में इंतखाबी रैली से किया खिताब। कहा, बीजेपी ने बदइंतजामी, बदउनवानी और लाकानूनियत को किया खत्म। आबो हवा की तब्दीली पर काबू पाने के लिए दिल्ली में India CEO forum virtual meeting का हुआ इनेकाद। वज़ीर माहौलियात प्रकाश जावड़ेकर ने हिंदुस्तानी कंपनियों से की माहौलियाती तब्दीली से मुकाबले में तआवुन करने की अपील। Lucknow में आज दिन भर छाए रहे बादल, आतिशबाजी और गाड़ियों के धुएं के सबब बढ़ी फिजाई आलूदगी। सांस के मरीजों, बुजुर्गों और बच्चों को माहिरीन ने दी एहतियात बरतने की सलाह। और नवीं क्लास की तालिबा लक्ष्मी बच्चों को तालीम के जेवर से कर रही हैं आरास्ता। बरेली के एक गांव में लक्ष्मी की अनोखी पहल से लॉकडाउन में भी बच्चों की जारी रही पढ़ाई। आदाब, खबरों के साथ हाजिर हूं मैं दीबा हाशमी और अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि शहरियत तरमीमी बिल के जरिए हुकूमत की ये कोशिश है कि कोई भी दरअंदाज भारत की सलामती में सेंध लगाने की अगर कोशिश करता है तो उसे मुल्क से बाहर निकाला जाए। बिहार के इंतखाबी जलसों में उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की मरकजी हुकूमत ने अवाम के मफाद में बहुत से काम किए हैं। वज़ीर आला ने कटिहार, मधुबनी, दरभंगा और सहरसा में गुज़िश्ता रोज़ इंतखाबी जलसों से खिताब करते हुए कहा कि बीजेपी ने बदइंतजामी, बदउनवानी और लाकानूनियत को दूर करने का काम किया है और अयोध्या में राम मंदिर का ख्वाब पूरा किया है। आबो हवा की तब्दीली पर कंट्रोल के हदफ से कौमी दारुल हुकूमत दिल्ली में इंडिया सीईओ फोरम की वर्चुअल मीटिंग तलब की गई। इसमें सीमेंट, स्टील, तवानाई, पाम समेत दीगर शोबों के सीईओज ने शिरकत की। इसकी सदारत वज़ीर माहौलियात प्रकाश जावड़ेकर ने की। इस मीटिंग के बाद कंपनियों ने 2020 से माहौलियाती तब्दीली से मुकाबले के लिए मंशूर पर दस्तखत भी किए। इस मौके पर वज़ीर माहौलियात ने तरक्की याफ्ता ममालिक से अपील की कि वो माहौलियात मुवाफ़िक तकनीक को सस्ती लागत पर मुहैया कराएं ताकि माहौलियाती तब्दीली के असरात का मौसर तरीके से मुकाबला किया जाए।
That the answer to inconvenient truth is convenient action. And that convenient action path is very important. As we know, historically, world is getting lot of emissions over hundreds of years since industrial revolution that has caused climate change. And our responsibility in historical emission is just 3%. Even today in the present context, our emission load of the world emission load or world is only 3%, 6%. So that is also, we are low in the present context. We are absolutely low in the historical context.
माहौलियाती तब्दीली पर हिंदुस्तानी लाए अमल को मजीद मजबूत बनाने के मकसद से हिंदुस्तानी कंपनियों के सीईओ ने वर्चुअल मीटिंग में तय किया कि माहौलियाती तब्दीली पर काबू पाने के लिए भारत की जानिब से जो अहदाफ मुकर्रर किए गए हैं उनमें हिंदुस्तानी कंपनियां मुकम्मल तआवुन देंगी। वज़ीर माहौलियात प्रकाश जावड़ेकर ने हिंदुस्तानी कंपनियों से अपील की कि वो माहौलियाती तब्दीली से मुकाबला करने में तआवुन दें।
Provide money for developing economies to follow the environmental friendly path so that their emission level goes down. And that is what we aim at. So I will just appeal, and I am very sure that many factories are actually doing that, that they are trying to reduce their emissions. They are bringing more greenery in their campuses and their areas of influence. They are also using new technologies for saving water, and energy efficiency is also one more concern.
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज virtual global investor round table conference की सदारत करेंगे। इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद मरकजी वजारत मालियात और कौमी सरमायाकारी और बुनियादी ढांचा फंड के जरिए मुश्तरका तौर पर किया जा रहा है। इस प्रोग्राम में मरकजी वजीर मालियात, मरकजी वजीर मुमलिकत बराए मालियात, आरबीआई गवर्नर और कई सीनियर अफसरान भी शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में 20 अहम सावरीन वेल्थ फंड और पेंशन फंड के अलावा दुनिया के कई ममालिक के सरमायाकार भी हिस्सा लेंगे। जम्मू कश्मीर के मरकज के जेर इंतजाम रियासत बनने के बाद पहली बार जिला तरक्कियात काउंसिल का इलेक्शन यानी डीडीसी इंतखाबात होंगे। रियासती इलेक्शन कमिश्नर के के शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि आठ मराहिल के इंतखाबात का आगाज 28 नवंबर से होगा, वहीं वोटों की गिनती 22 दिसंबर को होगी।
इस इलेक्शन में पंचायत हलके की इंतखाबी फहरिस्त का इस्तेमाल किया जाएगा। इस इलेक्शन में सबसे अहम बात यह होगी कि मगरबी पाकिस्तान से आए पनाह गुज़ीन सत्तर बरसों में पहली बार अपने हक राय देही का इस्तेमाल करेंगे। दो सौ अस्सी हलकों में होने वाले जिला तरक्यात काउंसिल इंतखाबात में उम्मीदवार पाँच साल के लिए मुंतखब किए जाएंगे। ये इलेक्शन बैलेट बॉक्स के जरिए कराया जाएगा। साथ ही इंतखाबी तशहीर में उम्मीदवार ज्यादा से ज्यादा पाँच लाख रुपए तक खर्च कर सकते हैं। रियासती इलेक्शन कमिश्नर ने बताया कि रियासत के जो लोग अब तक इंतखाबात में वोट नहीं डालते थे, इस बार वो पहली बार वोटिंग करेंगे। उन्होंने बताया कि इंतखाबात के मद्देनजर दाखिला सेक्रेटरी की निगरानी में कानून इंतजाम की पूरी तैयारी कर ली गई है। हुकूमत हिंद की वजारत बराए इत्तलात व नशरियात के इलाकाई राब्ता आमा ब्यूरो प्रयागराज की जानिब से कोविड उन्नीस बेदारी मुहिम का आगाज़ किया गया। लोगों को बेदार करने और कोविड उन्नीस से एहतियात बरतने के मकसद से ये मुहिम शुरू की गई है। फूलपुर से रुकन पार्लियामेंट केसरी देवी पटेल ने हरी झंडी दिखाकर इस कोविड उन्नीस रैली को रवाना किया। इस मौके पर रुकन पार्लियामेंट केसरी देवी पटेल ने कहा कि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है, इसलिए जरा से भी लापरवाही बरतने पर इसके संगीन नताइज हो सकते हैं। हम सबको कोरोना से बचने के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाने की जरूरत है। इलाकाई राब्ता आमा ब्यूरो के मुआविन डायरेक्टर आरिफ हुसैन रिजवी ने कहा कि इस दस रोज़ा बेदारी मुहिम के दौरान शहरी और देही इलाकों में मोबाइल नुमाइश, miking, banner, poster, sticker, handbills और सकाफती प्रोग्रामों के जरिए लोगों को बेदार किया जाएगा।
यही संदेश देना चाह रही हूँ कि अभी तक कोरोना धीमा होकर फिर ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद है पूरी, और लोगों को जो लापरवाही इस समय हो रही है गांव स्तर में, लापरवाही नहीं होना चाहिए। कोरोना से बचने के लिए रेगुलर मास्क लगाना चाहिए, हाथ धुलना चाहिए, सैनिटाइजर का उपयोग करना चाहिए और दो गज की दूरी ज़रूर बनाना चाहिए। लेकिन गांव स्तर में लोग कहते हैं यहाँ कोरोना नहीं है, लेकिन जो पढ़े लिखे लोग हैं वो अपना वो दे रहे हैं कि दूरी बनाकर चलते हैं। ये प्रसार होना चाहिए गांव स्तर में, और जो ये सूचना और प्रौद्योगिकी ये भारत सरकार द्वारा किया जा रहा है, ये बहुत अच्छा काम है। इसके लिए निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए।
प्रयागराज के शहर और ग्रामीण क्षेत्रों में लगातार हमारा ये प्रचार वाहन, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे कलाकार घूम घूम कर वहाँ पे हैंडबिल्स बांट कर, पोस्टर्स लगाकर, बैनर्स लगाकर लोगों को तीन प्रमुख बातों की तरफ ध्यान देंगे। और उसमें से ख़ास तौर से सबसे बड़ी बात यह है कि अपने हाथों को आप लगातार साबुन से धोते रहिए और मास्क आप अवश्य लगाइए। कभी भी घर से बाहर जाइए तो मास्क ज़रूर लगाइए और घर से वापस आते हैं तो मास्क आप हटा दीजिए और अपने हाथों को साबुन से धोएं और सैनिटाइज़र का भी इस्तेमाल करें। इसके अलावा अपने आपस के आप कार्यक्रमों में शामिल होते हैं तो वहाँ पे दो गज़ की दूरी हमें बना कर रखना है ताकि ये संक्रमण का खतरा जो है वो ना बना रहे।
Lucknow में आज दिन भर बादल छाए रहे और हवाई आलूदगी बढ़ने के सबब लोगों को सांस लेने में दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। माहिरीन का कहना है कि गाड़ियों के धुएं और गुज़िश्ता शब Lucknow में हुई आतिशबाजी के सबब राजधानी Lucknow का फिजाई मेयार बिगड़ता जा रहा है। लोगों की शिकायत है कि आलूदगी बढ़ने से आंखों में जलन हो रही है और थोड़ी दूर ही चलने पर सांस भी फूल रही है। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत को आलूदगी कम करने के लिए वसी पैमाने पर पानी का छिड़काव करना चाहिए। इस दरमियान सीपीसीबी से मौसूल एदाद शुमार के मुताबिक Lucknow में हवा के मेयार का इंडेक्स ए क्यू आई दो सौ इक्यानवे यानी खराब दर्जे पर पहुंच गया है। तिबी माहिरीन ने सांस के मरीजों, बुजुर्गों और बच्चों को सुबह और शाम घर से ना निकलने की सलाह दी है।
मतलब हमारे Lucknow का जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 291 है, ये बहुत ही पुअर है। और इसके मद्देनज़र जो हमारे पास एक तो जो ओल्ड एज पेशेंट है, बुढ़ापे वाले, जिनको भाई अस्थमा है, कोई दमा है, सीओपीडी है, जैसे लंग की बीमारियां हैं, और दूसरा आजकल कोरोना की वजह से जो पेशेंट कोरोना से लड़ रहे हैं या जो इससे रिकवरी कर चुके हैं, जिनके फेफड़ों में डैमेज है अभी भी। तीसरा जो पैदा हुए बच्चे हैं छोटे, इनको इतनी दिक्कत आती है इसमें कि इनको सांस लेने में दिक्कत है, इनको लेट नहीं सकते रात को आराम से, तकिया लगा के लेटना पड़ता है। कि आजकल इतना ज़्यादा पोल्यूशन है कि आप जाओगे तो आंखें आपकी बहुत जलने लगेंगी, आपको सांस की बड़ी दिक्कत आने लगी, ऐसा लगेगा थोड़ी दूर आप बाइक पे जाओगे तो लगेगा कि भाई बहुत दिक्कत आ गई है। पर इससे करने के लिए मेन बात क्या है कि अगर हमें क्या करना है, इससे बचने के लिए हमें क्या करना है, मिनिमम से मिनिमम अपने काम की वजह से बाहर निकलें। उसके दो फ़ायदे हैं, एक तो आपको सांस में दिक्कत नहीं होगी, आंखें नहीं जलेंगी, तीसरा आप पोल्यूशन नहीं करेंगे।
तो ये एक ऐसी जहरीली हवा है जो मुझे और आपको बुरी तरह से प्रभावित कर रही है। हम लोग अगर हम एयर क्वालिटी इंडेक्स के अगर मुद्दे पे बात करें तो एक प्रकार से इमरजेंट सिचुएशन में है हम लोग। हम जहाँ पे हमें साफ़ हवा मिलनी चाहिए वहाँ आज हमें दमघोंटू हवा मिल रही है। और मेरी शहर के सभी लोगों से यही अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उपयोग करें, अपने घर में फॉसिल फ्यूल ना जलाएं और कोई भी अगर इस प्रकार के कोई जलाने वाले कंबशन वाली एक्टिविटी है उनको ना करें, क्योंकि उससे कहीं ना कहीं से हानिकारक गैसेस निकलती हैं। इसके अलावा आप चाहें तो अपने कुछ हरे भरे काम कर सकते हैं, अपने आसपास पौधे लगा सकते हैं और आसपास अगर डस्ट है तो वहाँ पे पानी छिड़क के डस्ट को उड़ने से आप रोक सकते हैं।
कहते हैं बेटियां लक्ष्मी का रूप होती हैं। ऐसे में बरेली की बेटी लक्ष्मी तालीम के जेवर से बच्चों को आरास्ता करने के लिए उन्हें मुफ्त तालीम मुहैया करा रही है। लक्ष्मी जहां खुद नवीं क्लास की तालिबा हैं तो वहीं दूसरे बच्चों को मुफ्त तालीम भी मुहैया करा रही हैं। इसके लिए लक्ष्मी ने अपने घर पर ही अनोखी क्लास खोल रखी है। पहली से आठवीं क्लास तक के बच्चों को पढ़ाने का बीड़ा भी उठाया है। लक्ष्मी की इस अनोखी क्लास से जुड़कर गांव के तकरीबन सौ बच्चे रोजाना मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं। लक्ष्मी के गांव में ही सरकारी प्राइमरी स्कूल है जिसमें गांव के बच्चे पढ़ते हैं।
कोरोना की वजह से पूरे मुल्क में लॉकडाउन लग जाने से सभी स्कूल बंद हो गए थे, तो वहीं लक्ष्मी की कोशिशों से गांव के बच्चों की पढ़ाई में कोई रुकावट पैदा नहीं हुई। लक्ष्मी के वालिद को अपनी बेटी पर फख्र है कि वो दूसरे बच्चों को मुफ्त तालीम दे रही है।
मैं जब से लॉकडाउन लगा तब से मैं बच्चों को पढ़ा रही हूँ। एक से लेकर आठ तक के बच्चे मेरे पास पढ़ते हैं। और सर मुझसे मैम लोगों ने कहा हमारे बच्चों को पढ़ा दोगी? मैंने कहा पढ़ा देंगे। गायत्री मैम ने और बिलवाई मैम ने सबने कहा। मुझे एक बोर्ड भी दिया पढ़ने के बच्चों को पढ़ाने के लिए। और मैं खुद भी नाइन्थ क्लास में पढ़ती हूँ। और बच्चे अच्छे लगते हैं पढ़ाते थे पढ़ाई इनको भी टाइम मिलता है इनको भी सब पढ़ाती हूँ रोज़ ही लगातार।
ये जब हम लोगों का शासन का आदेश आया था ऑनलाइन ग्रुप से पढ़ाई जो कराई जाए, तो अप्रैल में हम लोगों ने ग्रुप बनाया तो गांव वालों के पास एंड्रॉयड फ़ोन बहुत कम थे। इस बच्ची के पास छोटा सा जियो का एक फ़ोन था। हमने इससे बोला कि बेटा आप ऐसा करो, अपने पड़ोस वाले बच्चों को जो होमवर्क देते हैं डेली ग्रुप पे, वो अपने पड़ोस के बच्चों को करा दिया करो। इस बच्ची ने बच्चों को बुलाया और उनको वो होमवर्क कराती थी, फिर वो बच्चों की फ़ोटो खींच के कॉपी की हमारे ग्रुप में डालती थी। फिर धीरे धीरे करके जब वो इस तरह से उसका काम ज़्यादा बढ़ गया, बच्चे ज़्यादा आने लगे, फिर हमारे पास वो ब्लैक बोर्ड के लिए आई, फिर हमने उसको एक बोर्ड भी दिया और उस पर अब वो ये है कि वो क्लास की तरह ग्रुप में बच्चे लगाती है, मतलब कक्षा एक का ग्रुप अलग लगाएगी, दो का, फिर उनको कंबाइंड रूप से ब्लैक बोर्ड पे होमवर्क नोट कराती है, वो बच्चे अपने कॉपी में उतारते हैं, फिर काम करते हैं, फिर सबका फ़ोटो खींचती है, उसके बाद हमारे ग्रुप में सेंड कर रही है।
हिंदुस्तानी रेलवे और अवामी जुमरे की इकाइयों की मौजूदा शक्ल में मीडिया के किरदार के मौजू पर आज Lucknow में रेल मुलाजिम एसोसिएशन के जरिए एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में चीफ मुकर्रर के तौर पर इजहार ख्याल करते हुए नॉर्दर्न रेलवे कर्मचारी एसोसिएशन के चेयरमैन शिव गोपाल मिश्र ने कहा कि रेलवे हमेशा से ही फायदे में रहा है। रेलवे ने कोरोना की वबा के दौरान भी अच्छा रेवेन्यू हासिल किया है। ऐसे में रेलवे की निजीकारी नहीं की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि महकमा रेलवे एक फायदेमंद इकाई है और इसकी निजीकारी से इसके क़याम के बुनियादी जज्बे को नुकसान पहुंचेगा।
उसमें भी फ़ायदे में थी और रेलवे अगर इस साल लॉकडाउन नहीं हुआ होता तो भी फ़ायदे में रहती। अभी हम लोग 16 प्रतिशत अधिक जो है वो माल भाड़ा ढो रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि इस माल भाड़े के बूते पर इस साल जो कोरोना काल में भी हम फ़ायदे में चला करके दिखाएंगे। बातें दो हैं, एक तो यह है कि हमारे जो फेयर्स हैं उनका रेशनलाइजेशन नहीं हो रहा है। अगर उनका रेशनलाइजेशन हो, जो पैसा दे सकता है उससे पैसा लिया जाए और जो पैसा नहीं दिया जा सकता है उसको छूट दी जाए। अगर हम इस नीति का इस्तेमाल करें तो रेलवे कभी घाटे में नहीं रह सकती है। ये जो निजीकरण की चर्चा है वो कोई घाटे और मुनाफे को लेकर के नहीं है। हमें जब हम जो है वो एक सोशल इंस्ट्रूमेंट है, समाज में गरीब लोगों के लिए भारतीय रेल है, तो हमें ये घाटे मुनाफे की बात करनी भी नहीं चाहिए।
आज से राजधानी Lucknow में माटी कला बोर्ड के जरिए दस रोजा माटी कला मेले का इनेकाद किया जा रहा है। इस मेले में पूरी रियासत से आए मिट्टी का सामान बनाने वाले कुम्हारों ने अपनी अपनी मसनूआत की नुमाइश लगाई है। मकामी मसनूआत को पहचान दिलाने के लिए माटी कला बोर्ड के जरिए मुसलसल कोशिशें की जा रही हैं और इससे जुड़े लोगों को मदद भी मुहैया कराई जा रही है। इसी सिलसिले में ये नुमाइश लगाई गई है।
आज से Lucknow में माटी कला बोर्ड के द्वारा माटी कला मेला लग रहा है। क्या कुछ है इसमें खास, हम जानते हैं इसके अध्यक्ष धर्मवीर भाई जी से। धर्मवीर जी, क्या कुछ खास है इसमें आज?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी की प्रेरणा से आ, सभी जनपदों में मुख्यमंत्री जी की इच्छा थी कि टूल किट्स का वितरण दीपावली से पहले शीघ्र ही हो जाए। हम सब लोगों ने प्रयास करके लगभग तीस जिलों में माटी कला बोर्ड की जो टूल किट्स हैं वो सभी वितरण की गई। तीस जिलों में तो हमारा स्वयं जाना हुआ, अन्य जिलों में भी सभी कोई जिला बचा नहीं जिसमें टूल किट्स का वितरण नहीं हुआ हो। पंद्रह जिलों में हम लोगों ने दिए की डाई, मूर्ति की डाई, कलर करने वाली कंप्रेशन मशीन, वो सब हम लोगों ने दी हैं। वही पंद्रह जिलों के लोगों को यहाँ जिन्होंने अपनी कृतियाँ बनाई हैं उन मशीनों के द्वारा उन लोगों को बुलाया गया। और हमारी इच्छा है, Uttar Pradesh सरकार की इच्छा है कि जो ग्रामीण क्षेत्र में दूर दराज में जो शिल्पकारों की कलाकारी छिपी हुई पड़ी थी उसको उभारने के लिए, उसका प्रसार प्रसार करने के लिए, एक प्लेटफॉर्म देने के लिए ये माटी कला बोर्ड का एक दस दिन का एक आयोजन यहाँ एक हम कर रहे हैं।
एक प्लेटफॉर्म, बेहतर प्लेटफॉर्म मिलने के लिए
उसी के तहत आज इसका प्रदर्शनी का उद्घाटन है।
यानी Lucknow में ये लोग आए हुए हैं, इनकी कलाएं अब देखेंगे यहाँ पर जो लोग आएंगे यहाँ अगले दस दिनों में, तो इनका क्या उत्साह है, उत्सुकता इनके अंदर क्या है?
कल से कल मैं हमने जो है अभी दुकानदारों से बात की है या जो लगाए हैं सबसे बात की है, लोगों का आना जाना शुरू हो गया है और दुकानों की कुछ इनकी बिक्री भी शुरू हुई है। तो अच्छा लग रहा है कि इनकी यहाँ आने की मेहनत शायद भगवान की कृपा से वसूल हो जाएगी।
बिल्कुल, दीपावली का पर्व है, उसमें इन सब चीज़ों का ज़्यादा प्रयोग भी करते हैं लोग।
और ये देखिए, हम लोगों की इच्छा है और माननीय सरकार की भी इच्छा थी कि इस बार माटी कला से संबंधित शिल्पकारों की बनाई हुई कृतियाँ मार्केट में आएँ और चाइना मार्केट से दूर रहे। उसी का प्रयास हम लोगों का है ये, और लग रहा है कि हम लोग कामयाब हो जाएंगे।
तो ये थे धर्मवीर जी जो बता रहे थे कि यहाँ पर अलग-अलग जगहों से शिल्पकार आए हुए हैं और जो मिट्टी के बने सामान हैं, आप देख सकते हैं बेहद ही खूबसूरत है ये सामान, अलग-अलग जनपदों से है। ये चुनार मिर्जापुर की ये स्टॉल है, तो अगला स्टॉल प्रयागराज, बाराबंकी, गोरखपुर, मिर्जापुर, आजमगढ़ समेत कई जनपद हैं यहाँ पर। यहाँ के जो कलाकार आए हुए हैं अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे और उनके बनाए हुए जो भी प्रोडक्ट है उनको एक अलग पहचान मिलेगी। रामजी वाजपेयी के साथ विकास सिंह, DD न्यूज़ Lucknow.
बाराबंकी जिले में किसानों की मेहनत और लगन से इस साल धान की पैदावार बहुत अच्छी हुई है। हुकूमत ने किसानों को ज्यादा से ज्यादा फायदा पहुंचाने के लिए इस साल धान खरीद के लिए एक अड़सठ रुपए कमान और एक हजार आठ सौ अट्ठासी रुपए ग्रेड ए सहारा कीमत मुकर्रर की है, जिसे कोरोना की वबा के इस बुहरानी दौर में किसानों के धान की खरीद सरकारी खरीद मराकज पर जोरों से चल रही है। बाराबंकी जिले में धान खरीद का हदफ तेरह लाख क्विंटल मुकर्रर किया गया है, जिसके मुकाबले में जिले में अट्ठावन धान खरीद मराकज में दस एजेंसियों के जरिए अभी तक तकरीबन पाँच हजार चार सौ पैंतालीस मीट्रिक टन धान की खरीद की जा चुकी है। खरीद मराकज पर कोरोना वायरस से बचाव के लिए सोशल डिस्टेंसिंग पर अमल दरामद कराया जा रहा है और साबुन, हैंड सैनिटाइजर का इंतजाम किया गया है। जिला मजिस्ट्रेट डॉक्टर आदर्श सिंह ने बताया कि हमारे छोटे और सरहदी किसान जिनकी पैदावार कम हुई है, उनके धान की खरीद तरजीही बुनियाद पर की जा रही है। हफ्ते में मंगल और शनिचर के दिन सिर्फ छोटे और सरहदी किसानों के ही धान खरीदने की सहूलत मुहैया कराई जा रही है। जिले में किसानों की सहूलत के लिए कंट्रोल रूम का कयाम भी किया गया है, जिसका नंबर एक आठ सिफर सिफर एक आठ सिफर चार एक तीन तीन और दो दो नौ आठ एक छः है। इन नंबरों पर किसान अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं।
यहाँ पे धान हमने लाई हूँ। लाई हूँ, धान मेरा तौला जा रहा है। अठारह सौ अड़सठ का हमको पैसा दो तीन दिन में मिलेगा। योगी ने बहुत अच्छा काम कर रहा है और योगी ने हम लोगों के लिए बहुत अच्छा किया है और योगी का मतलब अच्छा हो रहा है और योगी का धन्यवाद।
अपना धान पैदा करा, उसको बेचने के लिए क्रय केंद्र बाराबंकी मंडी में आया हूँ, जिसको मुझे <clears throat> माननीय योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से जो है, जो इसका समर्थन मूल्य निर्धारित किया गया अठारह सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से, मुझे दो से तीन दिन में धान बेचने के दो तीन दो तीन दिन बाद मुझे पैसा प्राप्त हो रहा है मेरे खाते में, ठीक है। और मैं इस इस सुविधा से, माननीय योगी आदित्यनाथ जी की इस सुविधा से बहुत संतुष्ट हूँ।
मैं मेरे यहाँ धान की अच्छी पैदावार हुई है और मुझे सारी सुविधाएँ भी सरकार द्वारा प्राप्त हो रही हैं। मेरा धान यहाँ लेवी पे विक्रय केंद्र पे आया हुआ है, जो कि तौला जा रहा है और इसका पैसा भी दो तीन दिन में रिफंड हो जाएगा। सरकार से हम लोग बहुत संतुष्ट हैं। किसानों के लिए बहुत अच्छी सुविधाएँ दे रही सरकार। योगी जी का बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए, हमारे जनपद बाराबंकी में इस बार अब तक अट्ठावन क्रय केंद्रों की स्थापना की गई है और जो हमारा लक्ष्य प्राप्त हुआ शासन से वो तेरह लाख क्विंटल का हुआ है। यहाँ पे जो मंडी में हमारा नवाबगंज मंडी में स्थित क्रय केंद्र हैं, जिसमें मंडी के भी हैं, विपणन शाखा के भी हैं, अन्य भी हैं, उनका निरीक्षण किया गया और यहाँ सभी प्रकार की सुविधाएं वो कृषकों के लिए सुनिश्चित करने के निर्देश दिए भी गए और की भी जा रही हैं। और विशेषकर हमारा ये प्रयास है कि जो हमारे लघु और सीमांत कृषक हैं, जिनकी उपज कम हुई है, उनका हम प्राथमिकता के आधार पर करें। और इसी कारण से शासन के निर्देशों के क्रम में मंगलवार और शुक्रवार, हर मंगलवार और शुक्रवार को आरक्षित किया गया है, जिस दिन हमारे लघु और सीमांत कृषक, यानी जिनकी जो कुल रकबा है वो दो हेक्टेयर से कम है, उनका ही केवल धान क्रय प्राथमिकता के आधार पर किया जाएगा और बड़े कृषकों का उन दो दिनों में सप्ताह के नहीं किया जाएगा।
मुल्क को खुद इन्हिसार बनाने और देही भारत को इक्तिसादी तौर पर ताकतवर बनाने के मकसद से मरकज़ और रियासती हुकूमत मुसलसल कोशिशें कर रही हैं। इन्हीं मकासद के हुसूल के लिए इस बार फर्रुखाबाद के दूर दराज के एक गाँव बसेली में राधिका खवातीन खुद इमदाद ग्रुप ने एक नया तजुर्बा करते हुए इस बार दीपावली में गैर मुल्की दियों की जगह पर मुल्क में तैयार करदा गाय के गोबर और मुल्तानी मिट्टी से बने दिए, गणेश और लक्ष्मी की मूर्तियां, अगरबत्ती, हवन कुंड समेत दीगर कई तरह की पूजा में इस्तेमाल होने वाली चीज़ों को दिलकश रंगों से रंगने के बाद बाजार में उतारा है। इससे दिवाली के बाद मूर्तियों और दीगर पूजा के लवाजिमात के जरिए होने वाली माहौलियाती आलूदगी से काफ़ी हद तक निजात मिलने की उम्मीद है। जिले के चीफ तरक्यात अफसर आई ए एस राजेंद्र पिसरनिया ने बसेली गांव पहुंचकर ग्रुप की खवातीन की हौसला अफजाई की और सांचों की मदद से गोबर के दिए वगैरह खुद बनाकर और उन्हें रंग कर भी दिखाया।
दीपावली के लिए बेचते हुए और अभी तक ये चाइना से आते थे, अभी अपने देश में गौ के गोबर से बन रहे हैं। इसका फायदा अभी तो नहीं है, फिर देख रहे हैं कि हमारे पर्यावरण के लिए है और गौ वैसे भी शुद्ध मानी जाती है, उसका गोबर भी शुद्ध माना जाता है।
इस बार जो चाइनीज लड़ियां या जो प्लास्टिक के दीपक या जो अन्य किसी सामग्री के दीपक है, उनकी बजाय जो गोबर है, गोमूत्र है, मिट्टी है, ग्वारगम है और मुल्तानी मिट्टी है, उनसे बना करके उसके बाद में इनको कलर किया जाता है। तो वो वाले दीपक इनके सामने ऐसा लगता है बिल्कुल तुच्छ टाइप के, यानी उनके सामने कुछ भी नहीं है, इतने अद्भुत हैं। क्योंकि यहाँ महिलाएं हैं वो अलग-अलग कास्ट से भी आते हैं, अलग-अलग रिलीजन से भी आते हैं, तो इससे सबको ओवरऑल लाभ मिलेगा। और बेसिकली जो पैसा विदेश में जा रहा था या बड़ी-बड़ी कंपनियों को या बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज को जा रहा था, अब वो पैसा सीधा इन ग्रामीण महिलाओं के खाते में जाएगा, तो इनकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। और जो आत्मनिर्भर भारत की दिशा में जो महत्वपूर्ण कदम है वो ये जो दीपक निर्माण का कार्य इस पर पंच दीपोत्सव के ऊपर लिया गया है। ये।
हाथरस में फसाद फैलाने की साजिश के इल्ज़ाम में जेल में बंद पीएफआई यानी पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया और सीएफआई यानी कैंपस फ्रंट ऑफ इंडिया के अरकान से पूछताछ के लिए एसटीएफ को दो दिन की रिमांड मिल गई है। मथुरा के सीजेएम की अदालत ने एसटीएफ को चार नवंबर से छह नवंबर तक पूछताछ की इजाजत दी है। इजाजत मिलने के बाद एसटीएफ ने सभी चारों मुलजिमान को रिमांड पर ले लिया है। कुछ दिन कबल ही जिले की क्राइम ब्रांच से इस मामले की जांच एसटीएफ के सुपुर्द की गई है। बुध को एसटीएफ के सीईओ राकेश पालीवाल अदालत में पेश हुए थे। अक्टूबर माह में हाथरस जाते वक्त मांट टोल प्लाजा पर पीएफआई और सीएफआई के अरकान अतीक उर रहमान, मसूद सिद्दीकी और आलिम को गिरफ्तार किया गया था। इन पर बैरूनी ममालिक से पैसा लेकर मुल्क में फसाद फैलाने की साजिश रचने का इल्जाम है।
मुल्क के दूर दराज के गांव में अब कॉमन सर्विस सेंटर के जरिए रसोई गैस सिलेंडर पहुंचाए जाएंगे। इससे उज्ज्वला के मुस्तफीदीन और दीगर रसोई गैस सारिफीन को उनके गांव के पास ही रसोई गैस सिलेंडर दस्तयाब होंगे। वहीं सिलेंडर के लिए सारिफीन को अब एजेंसियों तक दौड़कर भी नहीं लगानी पड़ेगी। रियासत में तकरीबन पचास हजार कॉमन सर्विस सेंटर चल रहे हैं। इनमें से तकरीबन दो हजार कॉमन सर्विस सेंटर Lucknow में हैं। मौजूदा वक्त में दूर दराज के देही इलाकों के गैस सारिफीन तक सिलेंडर की सप्लाई की रफ्तार बहुत सुस्त है। गांव में रसोई गैस की कम खपत के पीछे डिस्ट्रीब्यूटर और सारिफीन के दरमियान की दूरी भी एक वजह है। वहीं पंद्रह किलोमीटर या उससे जायद की दूरी के सारिफीन को अभी भी सिलेंडर के लिए एजेंसी तक जाना पड़ता है। इसमें पैसा और वक्त दोनों बर्बाद होता है। कॉमन सर्विस सेंटर के स्टेट चीफ अतुल रॉय बताते हैं कि इसी दूरी को कम करने और देही सारिफीन को सहूलत पहुंचाने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर के जरिए गैस सिलेंडरों की फरोख्त शुरू की गई है।
जितनी भी हमारे जो उज्ज्वला के जो लाभार्थी थे उनको दूरी होने के कारण वो अपना सिलेंडर रिफिल नहीं करा पा रहे थे और जो हमारे गैर उज्ज्वला के जो लाभार्थी थे वो भी अपना सिलेंडर बुक कराने के लिए उनको शहर तक जाना पड़ता था। बाइक पे सिलेंडर रख के देखा होगा आपने, साइकिल पे सिलेंडर रख के जाना पड़ता था। अब वो सिलेंडर उनके गांव में ही छः से सात सिलेंडर तक हमारा वीएलई रख सकता है एक बार में, और वो सिलेंडर फिर वहीं पे बुकिंग करके और गांव वालों को वो देता है जब उसके सिलेंडर ख़त्म हो जाते हैं, छः सिलेंडर।
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की पीएम स्ट्रीट वेंडर्स खुद इन्हिसार फंड स्कीम के तहत फल सब्जी फरोशों, रेड़ी पटरी पर अपनी दुकान लगाने वाले दुकानदारों और अपने घरों में अचार, मसाले और कॉस्मेटिक का काम करने वाली खवातीन को उनका कारोबार फिर से शुरू कराया जा रहा है। इनमें ज्यादातर ऐसे लोग हैं जिनका कारोबार लॉकडाउन के सबब बंद हो गया था। उन्हें फिर से अपना रोजगार शुरू करने में इस स्कीम से मदद मिल रही है। वहीं उन्हें सूदखोरों से भी निजात मिल रही है। सिटी कमिश्नर डॉक्टर अरविंद चौरसिया ने बताया कि पूरे मुल्क में मेरठ स्ट्रीट वेंडर्स को लोन मुहैया कराने में बारहवें मकाम पर है और रियासत में मेरठ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का आठवां नंबर है। मेरठ में चौदह हजार एक सौ पांच स्ट्रीट वेंडर्स ने दरख्वास्त दी थी और सात हजार तीन सौ उनसठ स्ट्रीट वेंडर्स की दरख्वास्त मंजूर की गई, जिसके मुकाबले में पांच हजार सत्तावन लोन तकसीम किए गए।
कुसुमलता नाम है मेरा और मोदी जी ने हमें दस हजार रुपए का लोन दिया है। इससे हमने इससे हमने अपना कारोबार बढ़ाया है। मतलब जैसे कि मेरा मसालों का काम है, मैंने अचार का काम बढ़ाया है। इसमें मसालों का भी पैकेट बनाती हूँ, दस दस बीस बीस रुपए के, पचास रुपए के पैकेट बना बना के घर घर जाके बेचते हैं हम। प्रधानमंत्री का बहुत धन्यवाद कहते हैं।
मेरा नाम रमा शर्मा है। मैं प्रधानमंत्री योजना से जुड़ी हुई हूँ और मुझे मैं कॉस्मेटिक का काम करती थी तो मेरा लॉकडाउन में काम बिल्कुल ठप हो गया था। प्रधानमंत्री की योजना मुझे दस हज़ार रुपये लोन मिला है। मैं प्रधानमंत्री जी की बहुत अहम से शुक्रिया अदा करती हूँ कि मेरी मुझ जैसी औरत को जो उन्होंने मदद मदद करी है और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और मेरा अब काम बढ़िया चल रहा है।
मेरा नाम अंजलि है। मैं सब्जी का काम करती हूँ, फल बेचने का। मेरे पापा नहीं है, मैं मम्मी और मैं हूँ। घर में जो बड़े हैं हम, बाकी सब छोटे हैं। मेरा खुद दो बच्चे हैं जो छोटे हैं और हमें काफ़ी परेशानी हुई थी लॉकडाउन में, लेकिन जब से हमें लोन मिला है, ये पास हुआ है, हमें काफ़ी काम आसान हो गया है और सामान लगाना भी, दुकानदारी भी काफ़ी आसान हो गई है हमारे लिए। और हमें काफ़ी आसान हो गया है, हम अपना काम भी कर रहे हैं और हमारा काम भी चल रहा है अच्छे से।
ये लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई थी और इसी के लिए प्रधानमंत्री जी ने जो ये ये योजना चालू करी है, इससे बहुत राहत मिली है। मैं उनका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। कोई भी दिक्कत नहीं हुई, बैंक ने लोन तुरंत दे दिया हमें।
और अब अहम खबरें एक बार फिर। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने बिहार में इंतखाबी रैली से किया खिताब, कहा बीजेपी ने बदइंतजामी, बदउनवानी और लाकानूनियत को किया खत्म। आबो हवा की तब्दीली पर काबू पाने के लिए दिल्ली में India CEO forum virtual meeting का हुआ इनेकाद। वज़ीर माहौलियात प्रकाश जावड़ेकर ने हिंदुस्तानी कंपनियों से की माहौलियाती तब्दीली से मुकाबले में ताउन करने की अपील। Lucknow में आज दिन भर छाए रहे बादल, आतिशबाजी और गाड़ियों के धुएं के सबब बढ़ी फिजाई आलूदगी। सांस के मरीजों, बुजुर्गों और बच्चों को माहिरीन ने दी एहतियात बरतने की सलाह। और नवी क्लास की तालिबा लक्ष्मी बच्चों को तालीम के जेवर से कर रही हैं आरास्ता। बरेली के गांव में लक्ष्मी की अनोखी पहल से लॉकडाउन में भी बच्चों की जारी रही पढ़ाई। और आखिर में एक जरूरी पैगाम, जब भी बाहर निकलें मास्क साथ में होना जरूरी है, जेब या थैले में नहीं बल्कि इस तरह से चेहरे पर लगाएं। अपने हाथ वक्त वक्त पर धोते रहें और दो गज की दूरी भी बनाए रखें, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। इसी के साथ खबरें खत्म हुई। दीबा को दीजिए इजाजत। आदाब।
आया गया?
नहीं पापा।
चाची, कब से खांसी है इनको?
महीने भर से होगी।
टीबी तो चल जाएगा, लेकिन टीबी का क्या? दो हफ्ते से ज्यादा अगर खांसी हो ना तो अपने बलगम की जांच स्वास्थ्य केंद्र में करवाइए। हो सकता है आपको टीबी हो।
टीबी और हमको?
किसी को भी हो सकती है।